तो यहां गाउ निंदाना में कुछ दिन पहले जो एक गारगी नाम की जो गाए माता थी सारंग भाई से जो वरिंदावन मतुरा का नाम लेकर कुछ दलाल यहां से लेकर गए थे और कुछ ने कुछ सारंग भाई की विगल किया रही हैं और सारंग भाई उनको मानने को भी तयार है तो उस गाय का सफर कैसे यहां से निंदाना काउं से कलकता तक हुआ इसके बारे में आज आपको पूरी जनकारी बताए जाएगी तो सभी भाईयों को राम राम सबसे पहले सारंग भाईया आपको आपके आपके śार्णग भाईयां और का करी ने किपस्टें में अचीर मेरे पास रही जरेक मेरे मिच्तर थे साथ थी वह आये थे तो सेक्षी मन लेने के लिए आये थे भी सेक्षी मन दिलवाय थे देशी नसल के जे तो उन्होंने बोला बाई वीडियो बनाएंगे जे मन तो मना करा था बहुत शारे फोन आई जे मैंने गाएं बेचनी नहीं थी तो मना 3 लाख रुपएगी एक बाई के पास रिमांड कर दी वैशे ही को लेगा 3 लाख रुपएगी टो 3 लाख रुपएगी सुबर्वाव के चेहा पास अदमी थे और अट रिस्तेदार लिए और 3 लाख रुपएगी देखा जबान उने कर दोदेगी जबान के बाद मन देख देखे देखे बाराम के तेखे । में झार वैर साढ़ी जिंदराण के पार्णी में खाग जिदरान का बिले किक है। जो आपके पास जो गायले निया था वह जिंदरान का बतारे वाप। मतलब क्या रिक्वेस्ट करके लेगे थे यहां से गाई को बड़ी आदमी गजा है और देदे और रखगा शोकिया आदूत फेरागा और इसकी शिवा करागा तो भाई मखलेज है अमने नू थोड़ी दी अग मारी जो गहां उड़ गई तर इसना पता है लिए गहां तो अग अच्छा बलकी इसना प्लगी पैशा है मा बाई लिया बाई उड़ी लिया के बाद है जब यह और गूमाता राख हुआ भी रह जेगे अपने विचेरी के बाद है अच्छे मा कई रप्यम लागो मा पीसे लाग दे जाए लिया तो सारंग भाई कितना लीटर दूत था गा मुत्रा विरंदावन का नाम लिया बगवान शरीकर्षन की भूमे बाई राम हुआ मुत्रा विरंदावन आम सोचे आरती उर्ती खातर शोक के लिए आसरम में जाएगी वा अच्छे शोकिन होंगे गाए के गूमाता के तो मुआ गई अमना फिर पता चला चला अम गए जो जो ले गया था मारे गर्षे लाड़ो के पास उसके बहुत जोर जबरदस्ती जैसे भी हमने उसको सटन करे कराए फेर उसने गुडगाओं गुडगाओं के बाद में मुत्रा मुत्रा शे आमने एक शंजे नाम का वैक्ति उठाया वो बियार वियार शे एक बंदा और उठ फिर हम कोलकता गए कोलकता से 20-25 किलोमेटर आ गया एक पठान का फारम था डेरी फारम उसमें तकरीवन बैसे थी देड़्सों के करीब दोस्तों के करीब देशी गाई थी इन मेंसे मैं आपको फोटो दोगा और हम गए तो हादो गंटे पहले आठकीनस पटने के कान अपन चमार ने उठाते हैं अम गंगा जी में बाते हैं तो दास श्कार करते हैं अपने अपने आतों से मिटी दिलवाई उसका बाद में बचड़ा की आलत बहुत खराब थी अमनों वहीं से का डिकरी और बचड़े गोम आप देखो वह रहा गारगी का बचड़ा प्राइस चीत लेकिन एक महिना तक पूरा परिवार ना डंग तरो टी खाई खाई खाणा पीना खाया और बहुत दुखी होया मवागू मात आ गई और लेने के लिए यहां से 6 लाख रुपे में लेके गया था अगवाई 7-4 लाख में बात हो रही है और 5 लाख रुपे खर्चा लग जा और लग बगए एक स्वा महिने में जो इसकी आलत है कुछ सुधर चुकी है जो पहले की जो तब इसको लाए थे तब इसकी मापको वीडियो दिखाऊंगा आप स्क्रीन पर देख लेना पहले इसकी क्या आलात थी और अब कैसा है तो सारंग भाई आपके साथ और कौन-कौ जाज किया है और गोप्रेम बहुत ज्यादा है इसलिए इनके गोप्रेम को देखते हुए रमेश उरफ मेसा भाई को गोरक सादल रोत का जिला देख्ष भी बनाया गया है तो जिला देख्ष जी यहां पर बैठे हुए हैं तो रमेश भाया बताएं आप कलकता गए तब आ जाज कर देख्ष भाया है जो आड़ कई पस हुआ मगई थी दिल पर चोट लागरी थी मनाय लाज भी करूआया और तो बोले भी मर्गे तो मखा मर्गी तो भाया मान लागरे हां देने आए मिटी नहीं देनी उन्हारा वेट करें आम नजा कर उसका साथ वीडियो बनाई जब उसका बाद उसका दा संशकार करें अच्छा आप जब तब यहां चले यहां से कलकता की रिया था जिवित थी हां तब गाया जिवित थी आप रश्टे में थे तब गाय ने सरीर पुरा करूआ अधिया तिल्ली ऐर पोर्ट पर धे और टेस्ट मांग लिया उना हमारी जिन्दा जी पोच जाते हैं जिन्दी की वीडियो बनावाए और अपना लियान की तहारीम गए थे उन भी देन की यहां कर रखी थे हम पूरा जो मारे पैसे का इंतजाम था सब कुछ करके गए थे तो सारंग भाई एक बात और बताएं आप लोग सारे बाई बाई मन बहुत सलली थी तो बहुत शारान मना कर जैथा जो बहुत बादीबाते करते हैं सब घए फार00 बाई मुश्रमाना से बैसे के पैसे स्य व्लकुत जा ने कि बहूं आर Yeah9 बाते ले और परिवार वालों मना कर दिया तो हम फिर भी सब कुछ मना करने के बाद मैं कलकता के लिए निकले थे इसके पास तो बहुत सारी बच्डी बच्डिया खगड पढ़ने लग रहे हैं अलांकि पूरा मैं क्या क्या ओट है बड़ता है लेकिन डेरी फारम है दूद का काम भी है पखान के बारे में पारे में आप सब्सक्च बताएं और को बचने से पहले यहां आपके घर से जाने से पहले क्या मुझे पता था इसके वरे तो और आपका तो इसम कोई वह नी था ना रहाम को फेले पता था ना बाधों पता था गया लिका था गया ना दिए आपर ना विक वाले थे ना पर तो भाई राम मैं सभी भाइयों से संदेश देना चाहता हूं बहुत दुखी मन के साथ मैं कि मेरे से तण जाने में गलती हो कोई ना देगी वाहि बाई कोई और बाई ना देऊ तो एक बात और बताएं सारंग भाई आपके यह घाट गाए जाने के बाद 10 दिन के अंदर ही यह सब खेल हो चुका है घाट बिमार भी हो गई और शरीर भी पूरा कर लिया तो इसके बारे में उन्होंने क्या बताया था क कि आपकी गाएं अकेली नहीं आई गुडगाउं या फरीदाबाद से हमारी दस गाएं और आई थी उनकी नहीं अलग अलग डेरी फार्मों की अच्छा तो पठान ने बताई थी तो दस गाएं इखटी हो के आई थी तरक मैं जीश उपरान ते बच्चे का तो कान कट गया ज जाने की वज़ए से और गाएं के अगली तरफ जालर लटकी होती है वहां दूसरी गाएं का पैर रख्या है जो सरजन ने बता है डोक्टर ने वहां पैर रखने के कारणे उसका वह नस्फटी पानी बना शुरूआ है तो यह बताई है उनके डोक्टर सरजन ने तो जब ग erekर में जो ज्यादा बीड ओने में के वज़ए से ट्रक में और गाएं की चाती के ओपर पर किसी अन्य गाएं का पैर रखaldi दिया गया है यह बात किसी द्सरे डूक्टर ने बताई है और उन गाएं की ठाटिका हर्टburg किया गया और गाएं को बचानी पाए डोकटर तो गाय को नहीं बेचा पाये और काफी खेद के अarenda को भी और में भी जो नमी और्याखों उस is जो गाहे है वामें जा ईकी जा चुकिक है और जो उसी ज़िझा इसकोर गाई से कही नहीं जाने में गलति हो नहीं, तो सारंग भाई के मन में भी गोपरेंब है, सारंग भाई रात को भी गाड़ी पकड़ते हैं गौरकस्एदल में और तसकरी चाओगा है, तब मुझे नहीं पता office, तो मैं गाय से नहीं जाने देता यह सारंग से बूल होई है और मिसाा भाई आप भी बताएं आप आप जैसे गाड़िया पकड़ते हो गोरकशडल में हो तो किस परकार के गाई आ आ या बैल आते हैं क्या उुकव दूद्वारी भी होती है अब नया ट्रेंड चल रहा है इनका दूद्वारी फिकप गाड़ी में तीन दो तीन दो तीन लेके उनके वो नहीं गाओं के पंच सरपंच में मर्शब कुछ फरजी मोर लगा के आगे निकल वाते हैं ठीक है और जो यह अरियाना वाड़े दलाल है वह बोल देते हैं कि यह गामे रियर याना की है उदलाल के पासे पुछती हैं कोई यूपी कोई बिहार कोई बंगाल ऐसी जाती है यह मेरे टीम के हैं रात को सब सेवा करते हैं अब डेली का काम हो चुक्या यह तो अच्छा आप डेली गाड़िया पकड़ते हो हाँ 2020 में क पिस गायों को तो व्या पारियों से लेकर आते हैं फ़ाई ने भी बता है कि वह तसकर है वे नो और बताना चाहूंगा इसार के पास में गाउं है मैं उन व्यापारियों का उन गाउं वालों का नाम नहीं लेना चाहूंगा तो उस गाओं में उस व्यापारी के पास नो गाओ थी शेल के लिए और नो गाओ दो दिन के अंदर अंदर नो अलग अलग अदमियों को उसने बेच दी तब उन गाओं को बेचा गया अगले ही दिन वो नो के नो गाओं तसकरी वाले टरक में पकड़े गई तो कहने का मतलब ये है कि वो जो तशकर हैं वो जियादी हैं वो इतने ज़्यदा ताकत वर हो चुके हैं कि अलग-अलग नो बंदो शे गायों को खृईदा और वो नो के नो बंदे उनी के थे और हमारे बीच के ही जो सजनबेक्ती जो उनके जो साथ में मिल जाते हैं और गा वियापारियों से कि गाय को सोच समझ कर ही बैचे उसकी कस्टमर की आईडी लेकर या फिर जो भी उसका गाउं का नाम पता सब कुछ लेकर ही गाय को देना चाहिए किसान किसान को बेचे दलाल को नहीं को पेचे। जी जी तो किसान किसान को cầnजाए difacer को मेरे कोוהिव इसे बस्तड़ytt में केये। बेद्गिन झेपिमा टी बचाहिसों पुलकत्ता से अर्याना महम ले जाय जा रहा है वो बुतर मेशा और सारंग निदाना के दुआरा झाल झाल